तो आज का विशे हमारा है अलंकार शास्तर अलंकारों की यहां दोनों तरह की बाते करेंगे जो काबिया प्रकाश के अनुसार है शब्दा अलंकार या अर्था अलंकार दोनों के हम बात करेंगे यदि पर हम सारे अलंकारों को नहीं पड़ेंगे आपको एक परिचे कराया जाएगा बेसिक परिचे कि जो अलंकार है काबिय प्रकाश में कितना का बढ़नन हुआ है किस तरह की चर्चा हुई है यह सारी चीज़े बहुत अच्छा है तो उतने ही हम बात करेंगे, यदि आपको उससे अधिक जानना है, तो वो भी मुझे टेक्स पे बता देना, मेसेज पे बता देना, ये कावे प्रकाश के नुसार हमने गुणों की बात की थी, उनके स्थाई भाबों की बात की, तो स्थाई भाब भी हमारे नौ होते हैं, और तीन प्रकार के, शमा चाओंगा, रस भी हमारे नौ है, और स्थाई भाब भी नौ प्रकार के, वो हम कल की कक्षा में बात कर चुके हैं, अब आती है बाते हैं, कि ये अलंकार कितने हैं, तो इसके पीछे का हमारे प्रस्तावना से लेकर हम चर्चा करेंगे, खेरेग काव्य प्रकाश से समंधीत तरितिया ही काई है, इस ही काई के अध्यें आप बतासकते हैं कि काव्य शास्त्रीय परंपरा में अलंकार लक्षन क्रमी के विकास किस प्रकार हुआ, इन सब का भी विजय कैसे वर इसके अध्येन के लिए कावरे प्रकाश में 5 शब्दा लंकार है और 61 अर्था लंकार है और 67 यह एक उभय लंकार है और 67 अलंकार बन जाते हैं शब्दालंकार के अगरम बात करेंगे तो शब्दालंकार हमारे पांच है यह पांच है और अर्थालंकार तो अर्थालंकार हमारे इकासत है और उभेलंकार की बात करेंगे तो उभेलंकार एक है और अलंकार एक है, तो यह कुल मिलाके हमारे अगर काब्य प्रकाश में कितने अलंकारों के बात होई है, तो 67 अलंकारों की चर्चा की गई है यह याद रखना, शब्द अलंकार पांच है, अर्थालंकार 61, और अलंकार 1 है और अगर हम अन्य आचारियों की बात करेंगे तो अलंकारों की संख्या भिन भिन आचारियों के मतमें अलग-अलग पाई जाती है अन्य सबने अलग-अलग का पिर भर्त के नाटे शास्त्र में उपमा रूपक दीपक तथा यमक केवल चार ही तरह के अलंकारों का वरनन है और बामन ने 33-33 भेद दिखाये दंडी ने 35 भामह ने 49 प्रकार का रूद भट ने 40 अलंकारों का वरनन किया है और रुद्रट ने काब्य अलंकार में 52 काब्य अलंकारों को तथा काब्य प्रकाशकार ने 67 का वरनन किया है अगर हम इनकी सूची बनाते है तो काब्य प्रकाश के अनुसार 67 अलंकार है भर्त के अनुसार 4 अलंकार है बामन के अनुसार 33 अलंकार है और दंडी के अनुसार 35 अलंकार है और भावा के अनुसार 49 है उद्भट के अनुसार 40 है और ऐसे रुद्रट ने अपने जो काभी अलंकारों का प्रयोग किया और काभी प्रकाश्टार ने 67 का तो यह हमारे अलंकारों का अगर हमने जानना एक तो स्वरूप आपको समझ में आ गया कि सभी आचारियों के मत में अलंकार भिन्न भिन्न है और अभी हम इसमें यही जानेगे कि अलंकारों का कैसे आगे विकास हुआ क्या रहा इसके विशे में उनके लक्षन क्या कहेगे सगोनाव अलनकृति पुनह क्वापि अलनकृति कहा का कि वहाँ अलनकार की भी बात की गई है उन्हों का शब्दार्थों शब्दार्थ हमने पढ़ लिए शब्दर अर्थ शब्द तीन तरह के हैं है ना लाक्षने के बाद और मस्तिष्क से निकल रहा है मैं उजे शब्दों के वेद आ जाएगा या तो मैं आपको बतातू तो तीन तरह के शब्दें तीनी तरह के अर्थ है और तीनी तरह के शब्दों की शब्दार्थ हैं जैसे अभिधा, लख्षन और विएंजणा आईसे ही लक्षयार्थ और व्यंगयार्थए बाचक लक्षनित और वेंजक तीन तरह के شब्द होते हैं। तो अब इसके बाद आती है अलंकारों की बाद, तो वह अलंकार क्या है? तो अलंकारों में हमने कहा कि तीन तरह के अलंकार होते हैं, शब्द अलंकार, अर्थाम neither और एक जो शब्द और अर्था दोनों का समाबेश्चिस में रहें। तो उनकी बात करेंगे, तो तीन तरह के भेद बताएगे अलंकारों के, जो अलंकार शब्द परिवृत्य सह होते हैं, परिवृत्य हमें होते हैं, मतलब जहां शब्दों से हमें अलंकार का पता लगता है, तो उसको कहते हैं शब्द अलंकार, मतलब किनी विशेश शब्दों के राने पर ही अलंकार जहां पर स्फूट हो जाए पता लग जाए कि यहां यह अलंकार है जैसे को दाहरन आप लोगों ने पड़ा होगा लता कुंजम कुंजम लता कुंजम गुंजन मदबदले पुंजम चपल यन जहां एक ही शब्द का पुना-पुना वृत्ति हो न तो वहां पर अलंकार होता इसको शब्द अलंकार कहेंगे और उन विशेश शब्दों को बदल कर यदि उनके स्थान पर उनके प्रियाय बाची दूसरे शब्द रख दिये जाए तो उन अलंकारों की स्थिती नहीं रहती है कहें जाते हैं जो अलंकार शब्द परिवर्ति सहा होते हैं अर्थात यदि उन उन शब्दों का परिवर्तन करके उनके समानार्थक दूसरे शब्द प्रियुक्त कर दिये जाए तो भी अलंकारों को कोई हानी नहीं होती है वे अलंकार शब्द आश्रित नहों करके अर्थ प जाए उसको शब्डालंकार कहेंगे जहां अर्थ देखा जाए अर्थ में चाहे शब्द उसी के तत्सम शब्द कोई भी आ जाए जैसे यह था मैं कहूंगा शिशु, बालाह, दिम्बाह, तीन शब्द है अलगलग अर्थ में है यह की अर्थ में शिशु के लिए प्रयोग में लाया जाएगा हमने शिशु का प्रयोग किया हो या बालाह का प्रयोग किया है या डिम्बाह का किया है तो अर्थ तीनों का यह कै तो यह अर्थालंकार में यहां कोई भेद नहीं आए यदि शब्दालंकार में शिशु शिपट को अगर बालाह कर देंगे तो। वहां परिवर्तन हो जाएगा तो फिर अर्थालंकार शब्द में नहीं रहे गा तो इसलिए अर्थालंकार गएंगे तो नवम эту willals में ही about अर्थालंकारों की बात करेंगे नौए और दस्व उल्लास में काभ्य प्रकाशकार ने इनकी चर्च की है वक्रोक्ति, अनुप्रास, यमक, श्लेश, चित्र ये पांच उल्लंकार है और छटा जो पुनरुक्त वदा भास नाम उभे उलंकार है जिसमें दोनों है शब्दा भ अर्थालंकारों की बात की गई है अगर हम इसी की पुस्तक में देखेंगे तो नवमुलास में नवमुलास में हमारे पास है शब्दालंकार तो शब्दालंकार कितने है तो शब्दालंकार हमारे पांच ही तरह, पांच तरह के है और पांच तरह के कौन-कौन से है वक्रोक अनुप्रास यमक श्लेश चित्र यह पांच अलंकार है जिनको शब्दा अलंकार कहा जाता है और छठा भी इसी में आता उभे अलंकार उभे अलंकार के भी नवम उलास में ही चर्चा की गई है उसका नाम है पुनरुक्त वदाभास तो यह और दस्वे जो हमारा दस्वा उलास है जितने भी अर्थालंकार है और इकासट अर्थालंकार है इकासट के इकासट अर्थालंकारों का यह वहाँ पर निरूपन किया गया है अलंकारों की संख्य के विशे में मैंने कहा कि मतभेद है और इस प्रकाब्य प्रकाश कारने भी पांच शब्दालंकार माने इकासट अर्थालंकार माने और यह का उभे अलंकार माना गुल मिलाकर यह होते स्थालंकारों काना इस पर हम जादा बात नहीं करेंगा अलग अलगा चारिक मत में अलग अलग है मैंने जिसकी चर्च कि बामनने अ 233 भेदमाने और दंडिने पंच 3 भेद। भामाहा नव 33 पुदभट चत्वारी इंशत एवं कांब्य अलंकार है रूद्रटह द्वा दुई पंचाशत काभ्य प्रकाशकार रहा काभ्य प्रकाशकार ने 67 और दूसरे जय देव ने अपने चंद्रा लोक ग्रंत में अलंकारों की संख्या 100 मानी और अप्य दिक्षित ने कुबलया अनंदे का ग्रंत है उसमें 124 मानी तो इस प्रकार इन्होंने चर्चा की गई है तो इनका निमिलिकत रूप से हम बरनन कर रहे हैं यह वी कौन-कौन से अलंकार है तो एक तो फुपर श्लोकों में याद रखना यह ज़्यादा है अधिक सर्ल हो जाता है कि सामाने रूप साहमें श्लोकों में ही बिशे ह्याद रखने लिखा इफ यपामा रूपकम चैव दीपको यमकस्त था, चत्तवारह यव अलंकारह वर्थेन निरूपिता, वि भर्थमुनीना कति अलंकारह निरूपिता, चत्तवारहे यदी समर्था उन श्याताि तर श्लोकेन, एकेन इव श्लोकेन तत्समुर्थ। शक्य दे यह ता उपमा रूपकम चैव दीपको यमकस्त था चारों के नाम दिए उपमा लंकार रूपकलंकार दीपकलंकार और यमकलंकार ये ते चत्वारहयवा लंकार है के न उचन करे चत्वारहेवलंकारा वरतेन निरूपिताहा ये भरताचार्य ने अपने जो उनका भरतनाटे में उसमें चार अलंकारों का वरणन किया कर बामनेन त्रयस्त्रींशत भेदा स्पस्य निरूपिता है, पंच त्रींशत दुई पंचाशत दंडिना प्रतिपाधिता है, वे बामनेन कती त्रयस्त्रींशत भेदा है, और पंच त्रींशत भेदा केना, और दुई पंचाशत दंडिना प्रतिपाधिता है, अना, ऐसे ह यहां थोड़ा इसमें आशुद्ध हो गया यहां में लिखने में नवत्री शद है नवत्री शद द्विश्द चादया भामेन प्रकृति तहा चत्वारी शद विधश्च चैवो उद्भटेन प्रकृति तहा तो इस तरह करके इनके नाम दिये भी किसने कितने माने है यह भी याद रख सकते पर श्लोक में जहां-जहां शा होना था वहां पे शा हुआ है मुलत अस्यस्थाने अत्र शकारहत अस्ति यह जब पीडियेप करते तो पीडियेप में परिवर्तित हो जाते तो यह ध्यान रखना आपने सब्त शष्टी विधा यहां उल्टा हुआ है इसके स्थान पर यह हुआ है और इसके जो शाजा शावनत वहां शाव हुआ है कि कुर्ति देव के कारण ऐसा होता है अब काब्य प्रकाशकार ने कासट और थालंकार माने और दसमे उसमे उलासमे उनका वर्णन किया तो कौन-कौन चे है उनके नाम यह दिये उपमा अनवय उपमे उपमा उत्प्रेक्षा संदेह रूपक अपन हुती शलेश ह स्मासोक्ती निदर्शन अना यह सारे इस्तर करके उन्होंने इकासट अलंकारों को वर्णन किया यह आपको प्रशन यदी पूछा जाएगा तो पूछेंगे काब्य प्रकाशकारेन दश्मेवला से कती अलंकारान वर्णन कितम यह काब्य प्रकाशे अर्थालंकाराह कती यह काब्य प्रकाशे शब्दालंकाराह कती यह पूछा जाएगा एतेशु कह शब्दालंकाराह यह एतेशु कह उभेलंकाराह एतेशु कह अर्थालंकाराह तो तो इस प्रकार आपको प्रशन पूछा जा सकता है, बहुत सारे प्रशन हो सकते हैं, कि वामन में कितने अलंकार है, तो इस तरह की चर्चा यहां की जा सकती है, अब अलंकारों के वर्गी करनों की बात आई, कि अलंकार सरवस्व, तो यह कह रहें, निर्माता रूप्य का है, बारविश्टापदी का है, 67 अलंकारों का प्रतिवादन की है, रचना शैली के अधार पर साथ मोख्या भागों में उनका, यहना समस्त अलंकारों का वर्गी करनों किये गया है, इनमें प्रथम वर्ग के फि नाम और उनके अंतरगत अलंकारों कि किस प्रकार हैं, वो बनाए गया है, साधरिश्य अमोलक अलंकार, यह करा colonial है, चार प्लस छे प्लस दो प्लस 7 तो खुल मिला कि 19, यहां यह आते हैं, यह कैसे ही आप आगे समझेंगे, अब हेदावेद प्रधान है, चार है, आका दिय यह करम बताया गया है ना आरोप मुलक अभिध परदान चे है अध्यवसाय मुलक अभिध परदान दो है गम्य आप्य मुलक अलंकार 17 है तो ऐसे करके इनके साद्रिश्य मुलक अलंकारों की अगरम बात करेंगे तो इसमें बिरोध मुलक अलंकार है श्रिंकला बंध मुलक अलंकार है तरक न्याय मुलक अलंकार है बाक न्याय मुलक अलंकार है लोक न्याय मुलक अलंकार है गुड़ार्थ प्रतीती मुलक अलंकार है साद्रिश्य अत्रिक्त मुलक अलंकार है कुल मिलाके 38 हो जाते इस प् तो साद्रिशम जो फेदा प्रदान की बात कि कौन से है जोस इसमें वो-पम, उपमे या उपम, अनन वय, अनन वय और स्मार्ण कारिका तीन, कारिका दू, कारिका भाबन यह कारिका के संख्या दे गए fragment अब आरोप मुलक अभ्येद प्रदान्ज च्छालंकारे कौन-कौन से आते उसमें रूपक परिणाम, ससंदेह, भ्रांतिमान, उलेख, अपन हुती और अध्यवसाय मुलक अभ्येद दोप्रकार के उत्त प्रेक्षा और आतीश योक्ति और गम्य आप्यम अप्यमा अप्यम्या मिश्रित साद्रिश्यमुलकलंकार 17 है तो इनके नाम दियेगे तुल्य, तुल्योगिता, दीपक, प्रतिवस्तूपमा, दृष्टांत, निदर्शना, व्यतिरेक, सहोक्ति, विनोक्ति, समासोक्ति, परिकर, परिक, करांकुर, शलेश, तो इस तरह करके इनके चर्चा की गई है, यह आपको पढ़ने के लिए छोड़ देते, यह आपको नोटस अपलोड हो जाएंगे, तो नोटस उसे आप देख सकते हैं, तो इसमें हमने देखा कि इसमें केवल मात्रा अभी तक हमने यतना समझा कि अलंकार कैसे कैसे है, अलंकारों को कितने भ माने और 61 अर्थ अलंकार माने और एक उभे अलंकार माना कुल मिला के होगे 67 अलंकार, भर्त मुनी के नाट्य शास्त्र में उपमा, रूपक, दीपक, यमक, केवल चार तरह के अलंकार का बरणन हुआ, बामन ने 23 तरिंशत बेद बताए, दंडी ने 35 तरिंशत बेद कै, भ काब्य अलंकार में उन्होंने 25 तरिंशत काब्य प्रकाशकार ने 16 वैसे कहें, तो ये चर्चा हुई है, अब देखो, वे अलंकारों का मतलब क्या है, तो काब्य प्रकाशकार ने उनलास में का अलंकृति पुनह क्वापी, ये जो मैंने कहा कि तद दोशव, प्रक्षन पड़ा काब्य का, उसमें का अलंकृति पुनह क्वापी, विशबदार्थों का एक्विशेशन दिया गया, इससे समझने के लिए अलंकारों का निरूपन करना आवशक है, इसलिए इसी काई में हम ये ही चर्चा कर रहे है, अलंकार क्या है, उनकी चर्चा करें अब शब्दालंकार का परिचे लेते हैं कि शब्दालंकार होते क्या है, शब्द विशेश रहने पर जो अलंकार होता है, मतलब जहां शब्दों को देख करके अलंकार माना जाता है, उसको कहते है शब्दालंकार, और इस आधार पर जो अलंकार किसी विशेश शब्द की स उसके स्थान पर कोई परियाएवाची शब्द रख देने से उसका स्थित्वा ना रहे वह शब्द अलंकार है। इसे ऐसा समझा जाए कि शब्द अलंकार में शब्दों का परिवर्टन नहीं किया जा सकता। यह शब्दों को परिवर्थित करते ही अलंकार अत्वस्मापत हो जाता है। यह अलंकार शब्द पराश्रित होने से शाब्दिक चम्तकार के विशेश रोप से अभिविद्धी करते हैं। और काब्यार्थ को सुन्दर शैली में व्यक्त करने में साहिक है। साथ ही इन में धुन्यात्मकता होने से यह सुनने में भी प्रिया और मधूर होते हैं। शब्दालंकार कुछ तो वर्ण गत होते हैं, कुछ शब्द गत होते हैं, यह ध्यान रखना, वर्ण गत मतलो जहां वर्णों को देखा जाएगा, शब्द गत का मतलो जहां शब्दों को देखा जाएगा, और कुछ अलंकार इसमें बाक्य गत होते हैं, जहां बाक्य देखा इसमें कौन-कौन से अनुप्रास यमक शलेश वक रोखती यह शब्दालंकार जो पांच की अमने बात की तो इनका एक उधारन दिया अर्था अनुप्रास देते हो का इसमें हम आगे पढ़ेंगे लक्षण भी पढ़ेंगे इनके जो सुत्र दिये होंगे अब यदि इस शलोक में बंदनम के बदले अर्चनम शब्द रख दिया जाता तो अनुप्रास अलंकार ही समाप्त हो जाता क्योंगे शब्द बदल जाना तो इसके उधारन से आगे आगे आप ज़्याद समझेंगे चलो पहला है वक्रोक्ति वक्रोक्ति के बारे में अचारे मुम्मट ने क्या कहा उसके लिए यहां दिया है कि रहे वक्ता द्वारा अन्या प्रकार से कहे हुए बाक्या का अर्थ शलेश या काकू कहने का तरीका जो होता है काकू कहते है धोनी को कि द्वारा श्रोता वक्ता के अभिप्राय से भिन समझें उसे वक्रोक्ति अलंकार कहते हैं इसका लक्षन कहा गया अर्थात जो बक्ता द्वारा या अन्य प्रकार से कहा हुआ वाक्या दूसरे किसी दूसरे के द्वारा अर्थात जो समचने वाला या श्रोता के द्वारा शलेश अर्थात शब्द के दो अर्थों वाला होने से अथवा काकू अर्था बोलने के प्रकार से अन्य प्रकार से उसको समच लेता आप भी प्राइब अलग ले लेता है उसको कहते हैं वक रोकती अलंकार मतलब जहां पे किसी ने कहा कुछ और उसका किसी ने अर्थ जो ग्राण किया और कुछ कहने के उस तरीके से यद्देप्य उसको कहा नहीं कि वैसा है यहना बहुत से शब्दों का हम लोग प्रयोग करत है तो इस किसी ने का कोई हरानी वाली बात है कि किसी ने कोई बात सुना दी तो इस तरह करके जहां कह रहे हैं कि काकु के कारण क्या होता है वकता है उसको कुछ और समझ लेता है अब वक्रोक्ति अलंकार जहां बाक्य में वक्रता आ जाए जहां अर्थ में वक्रता आ जाए उसी को कहते हैं यह दो प्रकार कहते हैं सभंग और एक यह कहते हैं शलेश वक्रोक्ति और काकु वक दो तरह का होता है श्लेश वक्रोक्ति के भी दो भेद हो जाते सभंग श्लेश वक्रोक्ति और आवंग श्लेश वक्रोक्ति तो हमने कहा न कि श्लेश और काकू के कारण दो अर्थ समझ लेते हैं जहां पे श्लेश शब्द के दो अर्थ हो जाएं काकू का मतलब बोलने के प् वक्ता के अभिप्राय से भिन्न अर्थ लिया जाए इसके लिए निमलेक्ट श्लोक में काविफकाश्नों धृत किया है। क्या लिखाया नारी नाम अनुकूलम आचरसी चे जानासी कश्चे चेतनों बामानाम प्रियम आदधाती हित क्रिन्नेव बलानाम भवान। युक्तम किम हितकर्तनम ननु बला भावप्रसिद्धात्वना सामर्थ्यम भवतह पुरंदरम पुरंदरमत छेदम विधातुम कुतहा। अब यहां हम एक चीज समझेंगे। कहा क्या है सभंगशलेश में क्या हुआ कि यहां जो काशब्द एक प्रियोक्या नारी नाम। लेकिन यहां आपने शब्द कहा है नारी नाम। नारी शब्द से लिए तो शष्टी बवचन में बनेगा नारी नाम। तो स्त्रियों का हो जाएगा अब इसमें बक्ता ये नहीं कहना चारा है स्त्रियों को हो सके कि बक्ता इसमें कहना चारा हो स्त्रियों के लिए या बक्ता कहना चारा हो कुछ और तो ये कह रहा है देखो अगर हम इसको संधी विछेद करके बात करेंगे तो हो जागा ना अरी नाम ना अरी नाम अरी नाम का अरी होता है शत्रू अगर उपर ग्यारत लें नारी नारीयों का स्त्रीयों के पर ऐसे हो जागा शत्रूं के अगर श्रोता नारी नाम मतलब जिसको कोई कहने वाला चाहर है नारी नाम अनुकूलम आचरसी वह आप स्त्रियों के प्रतिक्या अनुकूल आचरन करेंगे या करते हो लेकिन किसी ने कहा अब समझने वाले ने कहा नारी नाम अनुकूलम आचरसी वह शत्रों के बारे में कहा है जो शत्रों के अनुकूल आचरन करेगा किसी ने इसका अर्था इस तरह लिया तो इसको कहते है सभंगशलेश तो इससे पूरे में देखेंगे जहां लिखा अनुकूल आचरन करेगा अर्था कोई नहीं वे ऐसा तो कोई नहीं करता स्त्रियों के प्रति तो अनुकूल आचरन सभी करते है प्रण्तु शत्रों के प्रतिया नुकुल आचरन कोई नहीं करेगा लेकिन श्रोता पुर्वबक्ता बाम का अर्थ देखा ना बामानाम प्रियम आदधाती अब बामानाम का अब देखिंग ये बाम का अर्थ होता है शत्रों ना लेकर स्त्री लेता है है ना बाम और बामा दोनों शष्ठी भ्योक्ति के ववचन के रूप बनते तो बामा नाम कोई बुद्धी मान व्यक्ति इसका करेगा स्त्रीयों के शाषन में रहना पसंद करेगा तो इस तरह भी यह बहुत सी बाते यहां लिखी गई यह ऐसा जहां पर हम कहा करते हैं अलग से अर्थ लेते हैं करेगा वह कोई नहीं यह कह रहा है कि नारिणाम अनकुलम आचरसी उन्हें कहा कि कोई शत्रों के प्रतिया अनकुला आचरन नहीं करेगा तो इसका बामानाम का भी प्रयोग क्या चाहिए बाम शब्द भी श्त्री के लिए भी प्रयोग में लाए जाता है और शत्रों के लिए भी जो शत्रों के अनकुला आचरन करता है तो कोई नहीं या फिर उनके हित क्रिनेव अबला नाम भवान तो अबला नाम क्या मतलब होता है निर्वल अबला स्त्री के लिए भी प्रयोग किया जाता है तो इस तरह करके यहां अर्थ हो जाए जो निर्वलों का अया दुर्वलों के हितों का नाश करने बाले नहीं हो तो यही बात है युक्तम किम हितकरतनम ननु बला भाव प्रसिधात्मनह सामर्थ्यम भवता पुरंदर मत छेदम विधात्म खुता इस तरह कहते हैं कि दुर्वलों के हितों का नाश करने बाले नहीं हो उत्तर देते हैं कि क्या बात करते हो निर्वलों के हित का बिनाश करना क्या उचित है फर्थाज बिल्कुल भी नहीं है तो लेकिन इसका जो श्रोता या पुर्वबक्ता ने यहां बला भाव का अर्थ बल के आभाव वाला निर्वलना लेकर के बल नामक असुर को जितने वाला इंडर लेकर समझता है क्या देवराज इंडर के हित का विनाश करना उचित है और ठात नहीं है तो इस तरह करके इनों नहीं का कि जहांपे हम लोग अर्थ अलग ले लेते हैं संधी के कारण या समास के कारण दूसरा है अभंगशलेश उपरवाला तो आया था सभंगशलेश सभंगशलेश में क्या था जहां शब्ड को संधी विछे दिया समास विग्रह के द्वारा तोड़कर बकता क्या अभिताय को भिन अर्थ में लिया जाता है उसको कहते है सभंगशलेश और दूसरा अभंगशलेश तो अभंगशलेश में क्या था वक्रोक्ती में संधी विछे दिया समास विग्रह पद को बिना अलग किये बक्ता के अभी प्राए से भिन अर्थ समझा लिया जाता है विया संधी विछे दिया समास विग्रह के पद को बिना अलग किये जां करना चाहिए तब आ नहीं करना जां नहीं करना चाहिए तब आ करना तो इसको समले जिसे अहो केन इद्रिशी बुद्धिर दारुना तब निर्मिता त्रिगुना शुरू यते बुद्धिर न दारुमई क्वचित अब ये श्लोक का सामानियत अहो केन इद्रिशी बुद्धिर दारुना तब निर्मिता अब कह रहे हैं कि अहो वह आश्चरे की बात है केन किसके द्वारा ये जो आपकी बुद्धी दारुणा मतलए कुठोर बुद्धी जो है किसने बनाई है अब इसमें त्रीतिय विवक्ति का प्रयोग है तो दारुणा का अर्थ यहां पर किसे लिया गया है लकड़ी का लिया दारुशब्ध पुलिंग के लिए भी है काश्ट के लिए भी प्रयोग किया जाता है आप लोग ने एक समास भी पढ़ा होगा यूप दारुप ताद हित वाला वहां आता ताद ही सुखवली रक्षित ही चुतुर्थी बहुवरेश मास का है यह तो इस प्रकारियां के त्रिगुणा श्रू यते बुद्धिर न तु दारुप अई क्वचित वे किसने तुम्हारी ऐसी दारुण निर्दय या कठोर बुद्धी बनाई है जिसमे कि तीन गुणों से बनी हुई बुद्धी तो सुनी जाती है पर काश्ट से बनी हुई बुद्धी नहीं सुनी जाती है अब इसका एक तो अर्थ हो गया कि तुम्हारी ये जो बुद्धी किसने निर्मित की है अरा तीन गुण तीन गुण तीन तरह के गुण सत्तो गुण रजोगुणा अर्तमों गुण या पीर इसके दूसरे अगर गुण लेने हैं तो दूसरे गुण कौन से होगे? बुद्धी के गुण तो वही है, सत्तो रजस्तम तमस किर तीन गुणों से बनी हुई बुद्धी तो सुनी जाती है, पर लकड़ी से बनी हुई पुद्धियामने कभी सुनी नहीं है इस उदारण में बिना संधीव छेदिया समास विग्रह किये दारुणा पद का बक्ता से अभिप्राय भिन्नार्थ काट से निर्मित श्रोता ने ले लिया इसमें अभंगशलेश अलंकार हो गया अभंगशलेश करें काकू वक्रोक्ति भिन्न कंठ ध्वनी धी रही काकू रित्य विधी यते जां कंठ ध्वनी में परिवर्तन से अर्थ समझने वाली स्थिति को काकू वक्रोक्ति कहा जाता है गुरुजन परतंत्रतया दूर तरम देशमुद्यतो गंतुम अलिकुल कोकिल अलिकुल कोकिल अर्थे लिते नेश्यती सकी सुर्भी समयो असव यहां भी एक बात कही जारी है सारे श्लोक आप लोग ने पढ़े गुरुजन के आगे से भी देश जाने को त्यार हुआ है इसलिए यह सकी भम्रों और कोईलों के मदुर धनी के समय वे नहीं लोटेंगे तो यहां नाईका द्वारा अपनी सकी को बात कही जारी है कर दूसरे बाग क्या हो सहीली यूं कहना चारी है क्या वे बसंत में नहीं आएंगे अर्थात अवश्या आएंगे इस प्रकार का विप्रित अर्थ हो जाता है तो इस तरह करके इनके भेद हो जाएंगे तो यह सारे बात है कि हमने कहा कि वक्रोक्ती है वक्रोक्ती के दो भेद कर दिया है तो दो भेदों में भी फिर उसमें भी अभंग श्लेश और दूसरा सभंग श्लेश दो भेदों उसके कर दिये उसी पे ही चर्चा की गई है अब जो हम वक्रोक्ति के बात करेंगे एक काकू वक्रोक्ति है ये का श्लेश बक्रोक्ति है तो श्लेश बक्रोक्ति की जो बात करते हैं ये भी अभंग श्लेश है और सभंग श्लेश है तो दोनों के अबने बात करती है जहां बीना संधी नहीं करनी थी, वहां संधी को करके देख लेना, उसको कहते है, सभंग शलेश, जहां पर नहीं करना चाहिए था, जैसे संधी समास नहीं करना चाहिए था, वहां संधी समास करके ही बात कर दी, तो उसको कहते है, सभंग, बड़ बड़ होगी, उसको कहते है अभंग शलेश और सभंग शलेश हो गया, सभंग में समास नहीं करना था, वहां कर लेते हैं, संदी नहीं करनी थी, वहां कर लेते हैं, उससे अर्थ समझते हैं, और दूसरा अभंग शलेश, जहां संदी विछे दिया समास विग्रापद को बिना अलग किये वक्ता, अभी प अनुप्रासालंकार की बात करेंगे तो अनुप्रासालंकार क्या है इसका लक्षन दिया बर्न साम्यम अनुप्रासा जहां बर्नों में समानता अर्था बर्नों की समानता आबरित्ती बार बार जहां पर आए उसको अनुप्रासालंकार करते हैं अना वले या ब्यंजनों के साथ स्युक्त स्वरों में समानता ना हो लेकिन ब्यंजनों में समानता होनी चाहिए ऐसा होने पर अनुप्रासलंकार होगा तो अनुप्रास अनंकार की व्युत्पत्ति की गई है रसादी अनुगत प्रकृष्टस्च न्यासह अनुप्रासह यहां देखिए यह लिका रसादी अनुगतम प्रकृष्टस्च न्यासह अनुप्रासह रसादी के अनुकूल वर्नों के प्रकृष्ट सन्निवेश को ही अन आप लोग समझेंगे, अब इसके भी भेद होते हैं, ये दो प्रकार का होता है, अनुपरास अनुकार भी एक इसका जा वरना अनुप्रास के हम लोग देखते छेका अनुप्रास और बृत्या अनुप्रास दो भेद हो जाते हैं कुन-कुन से भेद है एक तो है छेका अनुप्रास और दूसरा है बृत्या अनुप्रास दो भेद है इसके तो इसमें भी हम अगर देखेंगे तो बृत्य अनुप्रास के भी दो भेद हो जाते है तो बृत्य अनुप्रास के भी हम दो भेद करते हैं तो दो भेद क्या है? एक तो हमारा आता है पदा अनुप्रास और दूसरा आता है लाटा अनुप्रास ये इसके दो भेद है याद रखना अनुप्रास अलंकार वरन सामे में अनुप्रास है अनुप्रास दो प्रकार का होता है छेकानुप्रास, बृत्यानुप्रास ऐसा करके और फिर उसके बृत्यानुप्रास के भी दो भेड होते पदानुप्रास और लाटानुप्रास तो लाटानुप्रास के भी उसमें नेक पदों की आवरित्ती और एक पद की आवरित्ती एक समास में आवरित्ती और समास तता असमास दोनों में आवरित्ती इस तरह करके लाटानुप्रास के भी पांच भेड हो जाते लाट अनुप्रास कितने प्रकार का है? पांच प्रकार का होता है. क्लियर होगी बात है अनुप्रास अलंकार है अनुप्रास अलंकार का लक्षन है वर्ण साम्यम अनुप्रास है यह इसको कहते है वुषकी व्युत्पति की बात करे है रसादी अनुगतम प्रकृष्टस्च नियासह इती अनुप्रास है अर्थाथ रसादी के अनुपूल वर्णों के प्रकृष्ट सन्निवेश को ही अनुप्रास कहा जाता है को अनुप्रास पहले वर्णा अनुप्रास और पदा अनुप्रास दो प्रकार का होता है वर्णानुप्रास के अगर हम बात करेंगे जो अनुप्रास है तो उसके करें को अनुप्रास पले वर्णानुप्रास और पदानुप्रास दो प्रकार का होता है वरणानुप्रास के छेकानुप्रास, बृत्यानुप्रास दो वेद होते हैं तो पदानुप्रास का दूसरा नाम जो है लाटानुप्रास है तो लाटानुप्रास और लाटानुप्रास के पांच वेद होते हैं एक पद के आबरित्ती अनेक पद के आबरित्ती एक समास के आबरित्ती और भिन समास के आबरित्ती और समास तथा आसमास दोनों के आबरित्ती पिछे मज से थोड़ी गलती होई है तो उसको ठीक कर लेना अनुपरास के हमने का कि दो भेद हैं एक बरना अनुपरास और एक पदानुप्रास, फिर पदानुप्रास के भी दो भेदे उसमें परणानुप्रास के छेकानुप्रास और बृत्यानुप्रास, अना वर्णानुप्रास के कितने भेदे, एक छेकानुप्रास है और बृत्यानुप्रास है, जो पदानुप्रास का ही दूसरा नाम के और ये पांच प्रकार का होता है अब कह रहा है बर्णानुप्रास के दो भेदे छेक बृत्ति गतो द्विधा छेक गत और बृत्ति गत ये इस प्रकार बर्णानुप्रास दो प्रकार का होता है छेक शब्द का अर्थ होता है चतुर व्यक्ति बृत्ति का बर्णों से रहने बाला रसविशेक वियंजन व्यापार और छेकान प्रास की करे सो अनेक अस्या सकृत पुर्वहा ता अनेक वरनों का एक वार आवृती रूप सामया छेकान प्रास कर लाता है तो ऐसे इसके भेद दिये गए है और इनको आगे कहा भी है इनके भेद भेद समझते हैं नहीं तो ये जादा फिर उसके हो जाएगे अना लाटा अनुप्रास के भी दिया है उधारन तो आप लोग एक एक देख सकते हैं छेकान प्रास में कहा सो अनेक अस्य सक्रित पुर्वार तात अनेक वरणों का एक वार आवरित्ती रोप साम्या छेकान प्रास कहला ता है अनेक वरणों का एक वार आवरित्ती पुर्व साम्या जिसे ततो अरुण परिस्पंद परिस्पंदम मंदिकृत बपुह शशी दगधे काम परिक्षाम कामिनी गंड़ पांडु ताम यहां रात्री युद के बाद प्रभात बरणन का प्रसंग है तप्रप्राता काल के समय सूर्य के सार्थी अरुण के गतिशिल होने से मलिन स्वरूप बाला चंद्रमा काम के उपभोग से दुरुवल कामनी के कपोल स्थल के समान स्पेध हो गया है कि कहरें जब सूर्य उदित होता है तो क्या होता है चंद्रमा का जो चमक है वो फी की पढ़ जाती है तो इसी तरह कहरें काम में कोई दगदिस्त्री है तो उसका भी उसके कारण क्या हो रहा है चेरा जो है बिलकुल काला पढ़ गया है ऐसे व्रित्य अनुप्रास्का का एकस्या अप्या स्कृत परहा अर्था एक वरण का भी अनेक वरणों का भी अनेक बार आवरित्ति रोप साम्य हो जाए तो यसे अनेक तरह के दिये हुए आप लोग काव्य प्रकाश में इनको पढ़ सकते है और रित्ति जो हमारे पास दो तरह के रितियां होती है गौडी और वैधर्वी रित्ति है आप काव्य दीपिका में भी इनको पढ़ सकते है ऐसे लाटा नुप्रास का भी दिया शब्दस्तु लाटा नुप्रासो भेदेत तात्परिय मात्र तहा तो इस तरह करके अनेक उदारणियां दिये गए तो इनको आप लोगने एक बार देख लेना है तो आज के लिए मुझे लग रहा है इतना प्रियाप्ता है प्रिया नुप्रास भेदे लोगने के लिए तो